हेलो फ्रेंड्स, pinki ki duniya में आपका स्वागत है। तो आज देखिए आप लोग सोच रहे होंगे कि दीदी कहाँ जा रही हैं, तो एक्चुअली हम लोग जा रहे हैं बैरागढ़। बैरागढ़ जो है कपड़ों का एक बहुत बड़ा Wholesale market है और वहाँ पर बहुत सारी वैरायटी के ब्राइडल से लेकर के जैसे आपको चाहिए वैसे कपड़े मिलते हैं। और मैं ये कहूँगी कि वो एक बहुत बड़ा भोपाल का मार्केट है कपड़ों का। अगर आप लोगों ने नाम सुना हो तो कमेंट करके बताइएगा, और आप लोग भोपाल के हों तो भी पक्का मुझे कमेंट करके बताइएगा। और देखिए हम लोग जा रहे हैं, ये जेल, जेल है, ये भोपाल का सेंट्रल जेल, ये भी आप लोगों ने देखा होगा। उसी रोड पे हम लोग जा रहे हैं लाल घाटी से निकल करके, फिर हम लोग जाएंगे बैरागढ़ के लिए। तो ये पूरा जो मैं आपको दिखा रही हूँ ये है भोपाल का सेंट्रल जेल, और ये बहुत बड़ी जगह में बना हुआ है, इतनी सारी जगह को घेरे हुआ है, बहुत सारी जगह को। और इसकी बाउंड्री को तो जितना दिखाया जाए उतना कम है। और सेंट्रल जेल इन भोपाल, आ, मतलब मैं क्या बोलूँ कि यहाँ इसको भी देखने के लिए लोग दूर दूर से आते हैं। तो मैं आप लोगों को देखिए घर बैठे ये सब कुछ दिखा रही हूँ। और ये देखिए, ये पूरी बाउंड्री जो है सेंट्रल जेल की है। तो चलिए अब हम लोग बैरागढ़ पहुँच करके बात करते हैं। अगर आप मेरे चैनल पे न्यू हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। मेरे वीडियो के नीचे जो है रेड कलर का बटन दिख रहा होगा उसको दबाएं एक बार। इसके बाद एक बेल आइकन का एक घंटे का निशान आएगा, उसको दबाएं ताकि मेरा न्यू वीडियो जो है आपको सबसे पहले मिल पाए। और इतने प्यारा वीडियो देने के लिए एक सब्सक्राइब तो बनता ही है, और आपका एक सब्सक्राइब हमें बहुत ज़्यादा मोटिवेट करता है। और देखिए आजकल तो मैं आपको बहुत ज़्यादा घुमा रही हूँ और बहुत अच्छे अच्छे वीडियो दिखा रही हूँ आपको, तो बने रहिएगा मेरे चैनल पर इसी तरीके से। और आज मैं आपको बहुत कुछ दिखाने वाली हूँ और इतना अमेजिंग होने वाला है आज का वीडियो। तो चलिए चलते हैं बैरागढ़, और ये है ओवरब्रिज। तो चलिए पहुँचते हैं बैरागढ़। तो हम लोग पहुंच गए बैरागढ़, और देखिए मैं आपको कई तरीके के लहंगे और साड़ियाँ दिखाती हूँ। अगर कोई दुल्हन बनने वाली है और उसकी शादी होने वाली है और मेरा वीडियो देख रही है तो वो अपने लहंगे की जो है डिज़ाइन भी पसंद कर सकती है। तो देखिए मैं बहुत ही आराम से दिखाऊंगी, भीड़ इतनी ज़्यादा होती है वहाँ पर, बहुत ज़्यादा। और देखिए अलग-अलग तरीके के लहंगे, बनारसी साड़ियाँ, साड़ियाँ और गोटा पत्ती वर्क, क्या मैं बोलूँ, इतने वर्क, इतनी डिज़ाइन है वहाँ पर कि शायद उनके हमने नाम ना सुने हों और ना ही देखे हों।
और इतनी प्यारे प्यारे लहंगे थे कि देखते ही बन रहा था। और देखिए यहाँ पर Wholesale market भी है, बट कपड़ों का खुला मार्केट भी है, जैसे आप चाहें वैसे कपड़े यहाँ से ले सकते हैं। और एक एक डिज़ाइन की पचास पचास, सौ सौ, दो दो सौ साड़ियाँ, पाँच पाँच सौ साड़ियाँ यहाँ पर होती हैं। एक आ, मतलब एक डिज़ाइन में इतने सारे कलर हम लोगों को दिखाते हैं कि हम लोग खुद कंफ्यूज हो जाते हैं। और मैं तो कभी इस मार्केट में अकेली नहीं आती हूँ, क्योंकि एक पसंद करने वाला चाहिए ही हमारे साथ में। तो मैं दे, देखिए दिखा रही हूँ आपको, इतनी तरीके के लहंगे हैं रियली में आपको आ, मतलब साइड लहंगे और अलग-अलग तरीके के लहंगे। और ये देखिए बच्चे और उसके पापा जा रहे हैं, और सूट और सब कुछ है यहाँ पर, सिले हुए सूट, रेडीमेड और वर्क में और मतलब खुला सूट, हर तरीके का मीटर वाला सूट। और ये देखिए फैंसी ड्रेसेस, मैं क्या बोलूँ, यहाँ पर सब कुछ है। और अगर आप भोपाल आएँ तो बैरागढ़ का मार्केट भी पक्का घूमें, क्योंकि बैरागढ़ के जैसा मार्केट बहुत दूर दूर तक मैंने नहीं देखा। हर जगह मैंने देखे मार्केट, बगर मगर इस तरीके का मार्केट मैंने नहीं देखा। तो यहाँ पर मैं देखिए अपने लिए सूट पसंद कर रही हूँ, क्योंकि मेरे को वहाँ पर जो है अभी लॉकडाउन चल रहा है तो नाइट की शादी नहीं है, डे ही डे की शादी होगी, दो से छः का टाइमिंग ही दिया है। तो उस हिसाब से मैं कपड़े अपने लिए पसंद कर रही हूँ, क्योंकि लहंगे तो मेरे पास बहुत सारे हैं, बट घर की शादी हो तो लहंगे अच्छे लगते हैं। तो मैं सोच रही हूँ कि कुछ फैंसी ड्रेस जैसा कुछ मिल जाए, जो कि सर पे पल्ला रखने में अच्छा भी लगे और मैं उसको पहन भी पाऊँ। ऐसा नहीं है कि इतना महंगा खरीद लिया और एक बार से दूसरी बार नहीं पहना। तो इसी तरीके से मैं देखिए पसंद कर रही हूँ और ये मुझे बहुत ज़्यादा पसंद आया है। और आप लोग भी बताइएगा ये मेरे ऊपर कैसा लगेगा। तो देखिए वो हम लोगों ने ख़रीद लिया और अब हम लोग निकले हैं मेरे बेटे के कपड़े के लिए और मेरी बेटी के कपड़े के लिए। और देखिए बेबी से बिल्कुल चलने का नहीं बन रहा है, थक गई है वो, उसके पापा ने भी गोद में उठाया। और ये वाला लहंगा भी देखिए कितना सुंदर है। और देखिए यहाँ पर ये हम लोग थोड़ा सा टर्न लेंगे, घूमेंगे थोड़ा सा। और यहाँ पर देखिए फैंसी साड़ियाँ लगी हुई हैं। और ये वाला लहंगे का वर्क इतना सुंदर था ना, बहुत सुंदर, लेकिन वो दुकान वाला खड़ा था ना तो मैं उसको ज़्यादा क्लियरली दिखा नहीं पाई, क्योंकि कुछ लोग मना करने लगते हैं, बट ऐसा नहीं है कि मना करते हैं, बट फिर भी हम लोगों को अजीब लगता है ना। और यहाँ पर मेरे बेटे के कपड़े लेने के लिए हम लोग आए हैं, क्योंकि ऑनलाइन शॉपिंग हम लोग करते तो हैं बट उतना मज़ा नहीं आता जितना हम लोग खुली शॉपिंग करते हैं और घूमने में जो मज़ा है वो ऑनलाइन शॉपिंग में कहाँ। और अब हम लोग आ गए हैं, भूख लगी है क्योंकि घूमते हुए बहुत टाइम हो गया है और रेस्टोरेंट में। और ये एक बहुत ही फेमस यहाँ का रेस्टोरेंट है जहाँ पर मैं हमेशा छोले भटूरे खाती हूँ। और ये ज़्यादा बड़ा रेस्टोरेंट नहीं है, लेकिन यहाँ के छोले भटूरे का टेस्ट आप देखेंगे ना कि मैं क्या बोलूँ, मुँह में पानी आ जाता है जब वहाँ की याद आती है। ऐसे ही मैं यहीं पर बैठ के खाती हूँ, ऐसे ही भैया बना करके देते हैं गर्मा गर्म, जितना खाना है उतना। और मैं हमेशा जब भी आती हूँ यहीं पर बैठ कर खाती हूँ। मेरे हस्बैंड के साथ हर बार मैं यहीं पर आती हूँ अगर शॉपिंग करने आई हूँ। तो देखिए वो थाली तुरंत लगा के देते हैं और इतनी सफाई से और इतने अच्छे तरीके से लगा के देते हैं कि मैं क्या बोलूँ।
और देखिए गर्मा गर्म आपको एक एक निकालेंगे, एक एक सेकेंगे, एक एक देंगे। और अचार, प्याज और छोला भटूरा दोनों चीज़ देखिए भटूरे भी इतने अच्छे बनाते हैं, ये बहुत टेस्टी होते हैं। और छोले की सब्ज़ी की तो मैं क्या बोलूँ। तो देखिए अब हम लोग खाना स्टार्ट करते हैं क्योंकि भूख बहुत तेज़ लगी हुई है। तो देखिए थाली हमारी आ गई है और आप लोग भी आ जाइएगा और बैरागढ़ के छोले भटूरे खाइएगा। और देखिए छोले की सब्ज़ी कितनी अमेजिंग, कितनी सुंदर लग रही है, कितनी प्यारी। और देखिए अचार भी रखा हुआ है और ये अचार मेरा फेवरेट अचार है, चाहे घर का अचार हो। और देखिए मैं <laughs> फ्रंट कैमरे से दिखा रही हूँ और मेरे हस्बैंड बोल रहे हैं कि ये क्या कर रही है, सब लोगों को दिखा रही हो खाते हुए। तो बोल रही है ये वाला सीन कट कर देना वीडियो में। तो मैंने बोला नहीं, इसको तो मैं ज़रूर डालूँगी। तो हम दोनों लोगों ने खूब मज़े से खाए छोले भटूरे और हम दोनों तो बहुत अच्छे तरीके से खाते हैं, जिस भी चीज़ को खाते हैं ना फुल एंजॉय करके खाते हैं। और पक्का आप लोगों के मुंह में भी पानी आ रहा होगा। तो ये देखिए बोल रहे हैं मैं धीरे धीरे खाता हूँ अच्छे डिसिप्लिन के साथ में, नहीं तो सब लोग मजाक उड़ाएंगे। और देखिए इनके साथ खाने का तो मज़ा ही कुछ और है। और देखिए हंस रहे हैं मेरी तरफ देख करके, बोल रहे हैं वीडियो को बंद कर दो। तो ये देखिए अभी भी अभी हम लोग भटूरे का इंतज़ार कर रहे हैं कि वो भैया निकाल दें। तो <laughs> देखिए हंस रहे हैं। और अब हम लोग निकलते हैं घर के लिए खाने के बाद में। तो आज का वीडियो मेरा अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर और कमेंट करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि मेरा न्यू से न्यू वीडियो जो है आपको सबसे पहले मिल पाए।